StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. Gupta Empire, political history, administration and society. Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, आज हम बात करेंगे भारतीय इतिहास के उन 200 सालों की जिसमें एक नॉर्थ इंडियन एम्पायर ने administration, economy, social religious life, art, literature, science, medicine सब पर अपनी छाप छोड़ी और इसे पीक पर पहुंचाया। जी हां, आज हम बात करेंगे गुप्ता एम्पायर की, जिसे भारत का गोल्डन एज भी कहा जाता है। इस वीडियो में हम समझेंगे गुप्ताज की पॉलिटिकल हिस्ट्री, administration और सोशल लाइफ के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं पॉलिटिकल हिस्ट्री से। पॉलिटिकल हिस्ट्री। गुप्ता काल की ग्लोरी का पता हमें कई सोर्सेज से चलता है। इनमें लिटरेरी सोर्सेज, एपिग्राफिकल सोर्सेज जैसे इंस्क्रिप्शंस और न्यूमिस्मैटिक सोर्सेज जैसे कॉइन्स प्रमुख हैं। पुराना से हमें गुप्ताज की रॉयल जीनियोलॉजी का पता चलता है। वहीं वैशाख दत्ता द्वारा लिखित देवी चंद्रगुप्तम और मुद्रा राक्षसा में गुप्ताज के राइज पर बड़ी अच्छी चर्चा की गई है। इनके अलावा मेहरौली आयरन पिलर इंस्क्रिप्शन और इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन सबसे इंपॉर्टेंट एपिग्राफिक एविडेंसेस हैं। इन सोर्सेज के अनुसार मौर्य साम्राज्य के डिक्लाइन होने के बाद पूरा भारत फिर से छोटे-छोटे किंगडम्स में बंट गया था, जहां शुंग, कण्वा, सातवाहना और चेदी डायनेस्टीज मौर्याज के नेटिव सक्सेसर्स थे। वहीं इंडो ग्रीक्स, साकाज, पार्थियंस, कुशानाज इत्यादि मौर्यन एम्पायर के फॉरेन सक्सेसर्स थे। इसी सक्सेशन के क्रम में गुप्ताज का राइज होता है। ऑल्दो कुछ हिस्टोरियंस श्री गुप्ता को गुप्ता डायनेस्टी का फाउंडर बताते हैं, पर गुप्ता एरा का रियल फाउंडर चंद्रगुप्ता वन को माना जाता है। चलिए जानते हैं चंद्रगुप्ता वन के बारे में। Chandragupta one reign from 319 to 334 AD. Chandragupta one पहली बार महाराज अधिराज टाइटल यानी the great king of kings का इस्तेमाल करते हैं। ये टाइटल उनके एक्सटेंसिव कॉन्क्वेस्ट्स को दर्शाता है। अपने साम्राज्य को बढ़ाने के लिए चंद्रगुप्ता वन ने लिच्छवी प्रिंसेस कुमारा देवी से शादी की। इससे गुप्ता फैमिली की पावर और प्रेस्टीज और बढ़ जाती है। Chandragupta one Gangetic plains including UP, Bihar, parts of Bengal पर डायरेक्ट कंट्रोल एस्टैब्लिश करते हैं। उनके सामने नॉर्थ का कोई भी रूलर टिक नहीं पाता है। इसी कारण से चंद्रगुप्ता वन को गुप्ता एरा का रियल फाउंडर भी कहा जाता है। गुप्ता एरा उनकी राजगद्दी पर बैठने के बाद 319-320 एडी के लगभग शुरू हुआ था। चंद्रगुप्ता वन के बाद समुद्रगुप्ता गुप्ता डायनेस्टी की कमान संभालते हैं। Samudragupta reign from 335 to 380 AD.
समुद्रगुप्ता अपने पिता द्वारा चलाए गए विजय रथ को हर तरफ से नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट में बढ़ाते हैं। कोर्ट पोएट हरिसेना द्वारा लिखित प्रयाग प्रशस्ति या इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन उनके मिलिट्री कैंपेन्स का डिटेल्ड अकाउंट देता है। उनके कैंपेन्स तीन फेजेस में चले। फर्स्ट फेज में वे गैंजेटिक प्लेन्स पर कंप्लीट मास्टरी के लिए नागा रूलर अच्युता और कोटा रूलर नागसेना की टेरिटरीज को एनेक्स कर लेते हैं। सेकेंड फेज दक्षिण पथ या साउथ एक्सपीडिशन के नाम से फेमस है। इस फेज में समुद्रगुप्ता साउथ के बारह रूलर्स जैसे वेंगी के हस्तिवर्मन, पल्लका के उग्रसेना, देवराष्ट्र के कुबेरा इत्यादि को हरा देते हैं। पर नॉर्थ इंडिया से दूरी होने के कारण वे अपनी सुप्रीमेसी एस्टैब्लिश करने के बाद इन सारे रूलर्स को उनका राज्य लौटा देते हैं। साउथ में अपनी सुप्रीमेसी एक्सेप्ट करवाने के बाद समुद्रगुप्ता वापस नॉर्थ पर फोकस करते हैं। इस थर्ड फेज में वो पूरे नॉर्थ इंडिया को अपने कंट्रोल में लेने की ठान लेते हैं। इसके लिए वे रुद्रदेवा, मैथिला, नागदत्ता जैसे नौ और किंग्स को हराकर उनके किंगडम्स एनेक्स कर लेते हैं। इस तरह वे मोस्ट ऑफ नॉर्थ इंडिया यानी आर्यवर्त पर अपना आधिपत्य स्थापित कर देते हैं। उनका साम्राज्य वेस्ट में कुशानास तक और साउथ में वकटकास तक पहुंच जाता है। उनके इस लार्ज स्केल कॉन्क्वेस्ट के कारण समुद्रगुप्ता को गुप्ता डायनेस्टी का ग्रेटेस्ट किंग माना जाता है। कुछ हिस्टोरियंस समुद्रगुप्ता को नेपोलियन ऑफ इंडिया की उपाधि भी देते हैं। समुद्रगुप्ता के बाद Gupta Empire के अगले महान राजा थे Chandragupta the second, reign 380 to 414 AD। देवी चंद्रगुप्तम किताब के अनुसार महान समुद्रगुप्ता के बाद रामगुप्ता गद्दी पर बैठते हैं, पर वे बहुत डरपोक राजा थे। वे साका इन्वेडर्स के डर से अपनी पत्नी ध्रुव देवी को सरेंडर करने के लिए तैयार हो गए थे। ऐसी कंडीशन में रामगुप्ता के छोटे भाई चंद्रगुप्ता टू ध्रुव देवी के सम्मान को बचाने के लिए साका इन्वेडर और रामगुप्ता दोनों को खत्म कर देते हैं और राजगद्दी पर बैठने के साथ ही वो ध्रुव देवी से शादी भी कर लेते हैं। आगे साकाज को परमानेंटली हराने के लिए वे डिप्लोमेसी और मैट्रिमोनियल अलायंस दोनों का सहारा लेते हैं। सबसे पहले वे सेंट्रल इंडिया के नागा रूलर की बेटी कुबेर नागा से शादी कर लेते हैं। इसके अलावा अपनी बेटी प्रभा देवी की शादी वकटका प्रिंस रुद्रसेना टू से कर देते हैं। इससे पूरे डेक्कन और सेंट्रल इंडिया में उनकी पॉलिटिकल पावर बहुत बढ़ जाती है। इस स्ट्रॉन्ग अलायंस बिल्डिंग के बाद वो पूरे दल बल के साथ वेस्टर्न साका सट्रप्स पर हमला कर देते हैं। भीषण युद्ध के बाद साका सट्रप्स हार जाते हैं और मालवा और गुजरात का रीजन उनके कंट्रोल में आ जाता है।
परिणाम स्वरूप पाटलिपुत्र के बाद मालवा में उज्जैन उनकी दूसरी कैपिटल बन जाती है। इस विक्ट्री के बाद वे सकरी यानी डिस्ट्रॉयर ऑफ सकाज का टाइटल लेते हैं। साथ ही वो खुद को विक्रमादित्य नाम से भी संबोधित करते हैं। इस सिग्निफिकेंट कॉन्क्वेस्ट के कारण Gupta Empire अरेबियन सी तक फैल जाता है। भरूच, सोपारा, कैम्बे जैसे सीपोर्ट से यूरोप तक का ट्रेड उनके डायरेक्ट कंट्रोल में आ जाता है। मेहरौली आयरन पिलर के अनुसार उन्होंने वंगास और वहिलकास जैसे शूरमा किंगडम्स को भी हरा दिया था। वे इंडस रिवर पार कर बैक्ट्रियंस को पूरी तरह से हरा देते हैं और कुशानास को भी सबड्यू कर देते हैं। इन विक्ट्री से चंद्रगुप्त द सेकंड के समय Gupta Empire नॉर्थ वेस्ट में हिंदू कुश माउंटेन्स, वेस्ट में गुजरात, मालवा, ईस्ट में ईस्टर्न बंगाल और साउथ में नर्मदा नदी तक फैल गया था। इसके अलावा साउथ के मोस्ट ऑफ द रूलर्स तो उनके पिता की तरह उनकी सुजरेनिटी एक्सेप्ट करते ही थे। उनके पीरियड के ढेर सारे गोल्ड कॉइन्स मिलने से पता चलता है कि चंद्रगुप्ता विक्रमादित्य का साम्राज्य बहुत प्रॉस्परस भी था। चंद्रगुप्ता टू के बाद नालंदा यूनिवर्सिटी स्थापित करने वाले कुमार गुप्ता का नंबर आता है। Kumar Gupta, reign from 415 to 455 AD. Kumar Gupta ने गुप्ता साम्राज्य बढ़ाने से ज्यादा उसे कंसोलिडेट करने का काम किया था। उनके काल में general peace and prosperity maintain रही। उन्होंने ढेर सारे कॉइन्स इशू किए जो साम्राज्य के कोने-कोने से मिलते हैं। उन्होंने नालंदा यूनिवर्सिटी की नींव भी रखी जो आगे चलकर इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरनेशनल रेपुटेशन बन गया। पर उनके रेन का एंड आते आते नॉर्थ वेस्ट यानी खैबर पास से हन इन्वेजन का खतरा मंडराने लगता है। हन एक बहुत ही खूंखार सेंट्रल एशियन पैस्टोरल ट्राइब था जो रिसोर्सेज की तलाश में इंडिया पर आक्रमण करने लगा था। इसी खतरे के बीच स्कंद गुप्ता गुप्ता साम्राज्य की गद्दी पर बैठते हैं। Skanda Gupta, reign from 455 to 467 AD. Skanda Gupta Gupta dynasty के आखिरी महान एम्परर थे। उनके रेन में हंस का जबरदस्त आक्रमण शुरू हो गया, पर वे अपनी विशाल सेना की मदद से हंस को हरा देते हैं। लेकिन हंस के कंटिन्यूअस अटैक्स के कारण Gupta Empire वीक होने लगा था। ट्रेड रूट्स बुरी तरह कॉम्प्रोमाइज हो जाते हैं, जिससे गुप्ता इकोनॉमी चरमरा जाती है। इस तरह स्कंद गुप्ता के मरने के बाद Gupta Empire का डिक्लाइन शुरू हो जाता है। उनके बाद पुरु गुप्ता, बुद्ध गुप्ता, नरसिंह गुप्ता और कुमार गुप्ता थर्ड जैसे कई गुप्ता सक्सेसर्स आए, पर कुछ खास कंट्रीब्यूट नहीं कर पाए। वीक रूलर्स होने के कारण छोटे-छोटे राजा इंडिपेंडेंस डिक्लेयर करने लगते हैं।
500 एडी से 530 एडी के बीच तोरामना और मिहिर कुल जैसे पावरफुल हन शासक सेंट्रल इंडिया और मालवा तक पहुंच गए थे। पर आगे चलकर मालवा में यशोधर्मन नाम के महान शासक का राइज होता है, जो हंस को मालवा से उखाड़ फेंकते हैं। Gupta Empire 540 एडी आते आते हन इन्वेजन्स और मालवा में यशोधर्मन के राइज के कारण पूरी तरह से खत्म हो जाता है। इस तरह गुप्ताज की political history comes to an end. आइए अब बात करते हैं गुप्ता पीरियड के administration की। Gupta administration. Gupta empire के सक्सेस में उनके एफिशिएंट administration का बहुत बड़ा रोल था। उनका administration मौर्यन एम्पायर से इंस्पायर्ड था, पर उनसे लेस सेंट्रलाइज्ड था। ब्यूरोक्रेसी इलेबोरेट रूप ले चुकी थी और हेरेडिटरी लैंड ग्रांट्स फ्यूडलिज्म को बढ़ावा देने लगा था। किंग को administration में मदद करने के लिए एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स यानी मंत्री परिषद था, जिसके हेड चीफ मिनिस्टर थे। इस मंत्री परिषद में सेनापति यानी आर्मी के कमांडर इन चीफ होते थे, महादंडनायका यानी जस्टिस मिनिस्टर, संधि विग्रह यानी फॉरेन अफेयर्स या फिर वॉर एंड पीस अफेयर्स। इनके अलावा महाप्रतिहारी यानी रॉयल पैलेस के केयरटेकर, दंडपाशिका यानी पुलिस डिपार्टमेंट के चीफ, विन्यास्थी स्थापक यानी रिलीजियस अफेयर्स के चीफ, महाश्वपति यानी कैवलरी चीफ और महापिलुपति यानी हाथी सेना के चीफ होते थे। अब हम गुप्ताज का प्रोविंशियल administration भी देख लेते हैं। गुप्ता किंग कुमार अमात्याज और आयुक्ताज की मदद से प्रोविंशियल administration से क्लोज कांटेक्ट में रहा करते थे। कुमार अमात्याज आज के आईएएस जैसा स्पेशल कार्डर होता था, जिससे सारे हायर ऑफिशियल्स चुने जाते थे। ये कार्डर किंग और प्रोविंशियल administration के बीच एक लिंक का काम करता था। Gupta Empire में प्रोविंसेस को भुक्ति कहा जाता था, जिसे उपरिकाज गवर्न करते थे। उपरिकाज मोस्टली राजकुमारों में से चुना जाता था। भुक्ति का विभाजन विषयज या डिस्ट्रिक्ट्स में किया जाता था, जिसे आयुक्त या विषयपति हेड करते थे। वहीं सिटी या म्यूनिसिपल administration नगर श्रेष्ठीज देखते थे। विलेजेस administration का स्मॉलेस्ट यूनिट होता था, जिसके प्रमुख को ग्रामिका कहा जाता था। गुप्ता पीरियड में लैंड रेवेन्यू आय का प्रमुख सोर्स था। इसके अलावा जब भी सेना किसी कंट्री साइड से गुजरती थी, तब गांव वालों को उनके खाने पीने का पूरा ख्याल रखना होता था। इस टैक्स को सेना भक्त टैक्स कहते थे और रॉयल आर्मी ऑफिशियल्स की सेवा में फोर्स्ड लेबर को विष्टि टैक्स कहते थे। पर किंग भी जनता की जरूरतों का पूरा ख्याल रखते थे।
जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन के अनुसार सौराष्ट्र रीजन में वाटर स्केर्सिटी को दूर करने के लिए स्कंद गुप्ता सुदर्शन लेक को रिपेयर करवाते हैं। दोस्तों, यहां आपको यह भी बता दूं कि इस सुदर्शन लेक को मौर्य काल में चंद्रगुप्त मौर्य के आदेश पर बनवाया गया था। इसके बाद Mauryan emperor Ashoka, Saka ruler Rudradaman one और स्कंद गुप्ता समय समय पर इसे रिपेयर करवाते हैं। गुप्ता पीरियड में अग्रहारा और देवग्रहारा नाम से खूब लैंड ग्रांट्स भी दिए गए थे। इनमें अग्रहारा लैंड ग्रांट ब्राह्मण्स के पर्सनल एक्सपेंस के लिए दिया जाता था, वहीं देवग्रहारा लैंड ग्रांट टेम्पल्स यानी रिलीजियस प्लेस की मेंटेनेंस के लिए दिया जाता था। चाइनीज ट्रैवलर फाहियन के अकाउंट्स में हमें गुप्ता administration के बारे में कई इंपॉर्टेंट बातें पता चलती हैं। उनके अनुसार गुप्ता काल में आम जनता को काफी पर्सनल फ्रीडम मिला हुआ था। वे कहीं भी आ जा सकते थे। स्टेट आम जनता की प्राइवेट लाइफ में दखल नहीं देता था। पनिशमेंट्स बहुत सिवियर नहीं थे। फाइन लगाना कॉमन पनिशमेंट था। रोड्स सेफ थे और क्राइम्स नेग्लिजिबल थे। फाहियन खुद बड़े आराम से पूरे गैंजेटिक प्लेन्स में ट्रैवल किया करते थे। अतः ओवरऑल Gupta administration मौर्य से ज्यादा लिबरल था। administration के बाद अब हम गुप्ता पीरियड की सोशल लाइफ के बारे में जानते हैं। सोशल लाइफ। गुप्ता काल में सोशल लाइफ में काफी चेंजेस आए थे। वर्ण सिस्टम मॉडिफाई होने लगा था और इसकी जगह caste system social and empirical reality बनने लगा था। इसके कई कारण थे। पहला, गुप्ता पीरियड में ब्राह्मणिज्म का rise. Most of the Gupta rulers Vaishnavite थे। वे ब्राह्मण्स को रिस्पेक्ट देने के साथ साथ ढेर सारा लैंड ग्रांट्स भी देते थे। इससे ब्राह्मण्स को सोसाइटी में टॉप पोजीशन मिल गई। दूसरा, प्री गुप्ता पीरियड से ही ढेर सारे फॉरेन इन्वेडर्स भारत आकर बसने लगे थे। ब्राह्मण्स की ब्लेसिंग से उन्हें इंडियन सोसाइटी में लेजिटिमेसी मिलने लगी। उदाहरण के लिए ब्राह्मण्स कुछ फॉरेन सेटलर्स को क्षत्रिय वर्ण में जगह देने लगे, वहीं कुछ लोकल ट्राइब्स को शूद्र वर्ण में जगह दी जाने लगी। तीसरा, क्राफ्ट्समैन के गिल्ड कास्ट का फॉर्म लेने लगे थे। एग्जाम्पल के लिए, जो मिट्टी का बर्तन बनाते थे वो कुम्हार जाति के हो गए, जो बाल बनाते थे वे नाई जाति के हो गए। इसी समय अनटचेबिलिटी का राइज भी देखने को मिलता है। कात्यायना नाम के स्मृति राइटर पहली बार अस्पृश्य शब्द अनटचेबल्स के लिए इस्तेमाल करते हैं। चाइनीज ट्रैवलर फाहियन के अनुसार चांडाल जाति बड़ी बुरी कंडीशन में थी। उन्हें अनटचेबिलिटी के आधार पर रेजिडेंशियली सेग्रीगेट कर दिया गया था। फाहियन के अनुसार विमेन की कंडीशन भी मिजरेबल हो गई थी। उनके रिलीजियस स्क्रिप्चर्स पढ़ने पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। स्वयंवर प्रथा समाप्त हो गई थी और मनुस्मृति के अनुसार लड़कियों की शादी जल्दी हो जानी चाहिए थी।
विमेन का प्रॉपर्टी पर से अधिकार खत्म हो गया था। वो सिर्फ ज्वेलरी और कपड़ों के फॉर्म में स्त्री धन की हकदार रह गई थी। इतना ही नहीं, 510 एडी के Eran inscription in present day Madhya Pradesh में हमें पहली बार सती जैसी दर्दनाक प्रैक्टिस का भी एग्जाम्पल देखने को मिलता है। रिलीजन के क्षेत्र में गुप्ता पेट्रनेज के कारण ब्राह्मणिज्म का बहुत विस्तार होने लगा था। ब्राह्मणिज्म के दो ब्रांचेस थे, वैष्णविज्म और शैविज्म। मोस्ट गुप्ता रूलर्स वैष्णवाइट थे, पर वे बाकी धर्मों की भी रिस्पेक्ट करते थे। आइडल वर्शिप और टेंपल बिल्डिंग भी इसी समय बड़े स्केल पर शुरू हुआ था। फाहेन के अनुसार ब्राह्मणिज्म के विस्तार के कारण गैंजेटिक वैली में बुद्धिज्म और बुद्धिस्ट साइट्स दोनों निग्लेक्ट में जाने लगते हैं। जैनिज्म के फॉलोअर्स में भी कमी आई, पर वासुबंधु जैसे बुद्धिस्ट स्कॉलर्स को गुप्ता किंग्स का पेट्रनेज प्राप्त था। वहीं वेस्टर्न और सदर्न इंडिया में जैनिज्म खूब फल फूल रहा था। वल्लभी में इसी समय जैन काउंसिल का भी आयोजन हुआ। दोस्तों, ये थी गुप्ता एज की पॉलिटिकल हिस्ट्री, administration और सोशल लाइफ का डिस्कशन। आशा करता हूं कि आपको आज का डिस्कशन पसंद आया होगा। नेक्स्ट पार्ट में हम चर्चा करेंगे गुप्ता पीरियड के इकोनॉमिक लाइफ, आर्ट, लिटरेचर और साइंटिफिक अचीवमेंट्स की, और यह भी जानेंगे कि गुप्ता पीरियड को गोल्डन एज क्यों कहते हैं। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।